साथियों नमस्कार योग एवं वैकल पिक्च किसा चैनल में आप सब का हर्दिक स्वागत हर्दिक अभिनंदर हैं साथियों आज हम लोग इस कड़ी में चर्चक करने वाले हैं सर्वाइकल और लंबर रिजन का हमारा जो इस्पाइनल कार्ड है स्वाइकल इस्पाइनल कार्ड के साद्रिश बिंदो के बारे में हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं एक सर्वाइकल इस्पूलाटि आज का एक बहुत ही एक जाना पहचाना सा और कमर दर्द जो है वो तो लगबख समझी है महिलाओं के लिए एक अजशाब सा हो गया है साइट किस प्रकार से प्लोटिंग कर सकते हैं वह उती आसांस से तकनिक के द्वारा और मैं पूरे एक बोड़ी आरिगंस को दिखा कर बोड़ी आर्गंस का मतलब है आपके सरवाइकल के पूरे वर्टिब्लास को नर्व रूट को और साथ हम अपने थ्वरेसिक और लंबर नहीं इसको बल्किस को शिकने का प्रयास किजें जब हमाच को शिखाने के लिए बड़े मन से आपको सिखा रहे तो निश्चित तौर से आप इसे Скिये और आप सिखिए और लोग्हों को भी सिखाईए आप इसे देखिए और दूसरे को भी देखने के लिए प्रेवित करें ताकि अधिक से अधिक बेक्ति इसे लाभानवित हो सके इसका लाभ ले सके और जन जन का एक पैठी बन सके हम लोग देखेंगे एक्क्यूप्रेशर सुजोग चिकिस्सा की इस अगली कड़ी में अर्था नाइन नंबर की कड़ी जो हमारी है यह कड़ी महत्तप्रूना है इससे हम अपने शर्वाइकल और कमर दर्द को चूमंतर कर सकते हैं तो देखेंगे इस करम में हम क्या कर सकते हैं प्रजेंटेशन के मात्यम से आज जो नौवा नंबर नाइंथ नंबर की जो कड़ी है इसमें चर्चा करने वाले हैं सुजोग तरेटी अंतरगत जो हमारी इस्ता पर्दती है जो साधिष्टग सिद्धान और साथ यांग साथ जो चलने वाली इससे के पूर्व के पूर्व के चर्चा किया था वह पूर्व को रोस्पोंडेंश बात की थी स्पाइनल का जी हम सर्वाइकल और इस्पाइन लंबर की बारें चर्चा किया था आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं महत्रपून बॉड़ी और गन्स जिसे लाइफ एसेंस कहते हैं जीवन का शार्थत्त जहानीत होता है आप सोच रहेंगे भाई क्या हो तो जहां जीवन का जो सार्थत्त होता है ना वह हमारा कि इसमें हमारे पूर्व जल्म के पिशले जन्ह के हमारे जो जितने भी अनर्जी किनि में सनृट होती है तो और आये इसको थोड़ा से देखते हैं पहले किड्नी का टक्र देख लेते हैं किड्नी है क्या भूर दिखने परययास किया है अंदर का पार्ट देख लिए यहां पर जो हमारा थोlla यहां से लंबर चुरु हो रहा है इसकि नमबर का कि एक डाइट है कि estrogen मीत्रों पभी तो होता है ऐसे भी हमने देखा है तो पहले आप प्लेस है उसकी देख लीजे उसी इस्टॉक्चर को हम आपके आगे हाथ के पीछे वाले पार्ट में अर्था यांग साइट हम इसको प्लोटिंग करने माले हैं किड्नी का महत्रपुन कारी है यह वाटर का फिल्टर करता है लेक्विट अगर किसी पतार के कोई भी अगर यूरिया युरिकेश्ट जो भी होता है अगर अट्रिक बाण्डी के लिए और शक्रण कर देता है अब इसको हम लोगो देखते हैं अपने हाथ की हथेली के बेक साइट जिसे यांग पार्ट कहते हैं जैसे कि हमने इससे पूरों की कड़ चार था इसके बाद हमने बीज में बड़ी लंबी वाली यह कट लेक लेका प्रेक फाइंड लगा है यहां है यहां तो तो इसा यहां पर वह ऺएगास familiar किजेगा म्रद्ध्ध्यान से समझने के प्रयास कीजिएगा और यह मध्यम्मली के बीच बंवा पकर भी और ? हमें इस जदर आपका है इस जनील ओसे ब्रध्यां सुनिएगा स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर चोटी उंगली और आपके अनामिका उंगली के मध्य में भी दो हड्डियों की बीच में एक चैनल है गड्धा वाला भाग है इसको दबाते दबाते उपर जाएए देखिए यहां पर कारपस है और मेटा कारपस है इसको मैं और अच्छी तरह देखाऊंगा पूरे पुदेश के लेटा सिस्टम को तो निश्चीत तोर से कीड़नी हमारी यहां क्योंकि हमने कहा था कि थोरे सी कट्वेल नंबर लंबर का फर्स्ट नंबर यहीं पर किड़नी होनी चाहिए तो यह लास्ट पार्ट पर क्या है हम लोग यहां पर यहां देखे आप बहुत ही सांदार तरीकर समने यहां दिखाने का प्रयास किया है और इसी को हमने यहां पर प्रतिस्थापित करने का प्रयास किया है क्योंकि युरेत्रा हमारे इन्साइट पाये जाता है इसलिए यहां से अंदर की दरा जाएगा युरेत्रा अधứng है यूडीन पानी नियंद्र में जाता है नाम अदिन् rolls कई आप देख रहें तो बनाईये ना के यह ना करना बनाएँ पेन उठाइए और अपने हाथ में जिर दबा कर देखिए सहीं प्रयास तो कीजिए और प्रयास करेंगे तो निश्ची तोर से आपको सफिलता मिलेगी अच्छा थोड़ा सी इसको घराई से और देखते हैं हम लोग यहां देखिए क्या है इसमें देखिए मैंने सबसे कहा था इंडेक्स फि यहां पर एक किड्ने के रिया यही जहां लाश्ट हो जा रहा है और दूसरे किड्नी स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के मद्य दो अडियों की बीच में जो कहा था यह आपका पर्टिकुलर ए वाला पार्ट है मेरे करसर आप देखने के प्यास कीजिए यहां करसर चल र जाती है उसे लगता है कि यहां समापन नहीं इसको आप क्रॉस कर लिजे आगी जब जाएंगे तो नीचे यहां पर लगाईए अकसर लोग इंगलती करते हैं और वैसे इक यहां पर भी जो हमारे नसे यह टेंडर से यहां पकड़े हुए हैं यह भी आपको बीच में लोग देता है तो बैसा अधानी से आप थलकत दबाईए और दबा करके आगे तन बोलिया अच्छा एक और महत्तुणा बात है कि यह कहीं ने कहीं हमारे वेक जो हतेली होता है उसके मध्यभाग में होता है लगभग मध्य से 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 थोड़ा से ऊपर हो सकता है बट लगभग मिदल चर्द पार्ठ में है तो यह भी इसका एक पैर्च मिटर है इसको देखे। हमने इस तरह से बनाने की प्रयास नें राजमा जो तो यह बर लगाएंगे का मुक जो है ये यह फेस वार्ड आमने सामने रहें जो जो सप्लाई पार्ट है अंदर की तरह भी होती है इसलिए आप भी इसको ऐसे लगाएं उपर से पेपर टेप कर दीजिए मित्रों बार बार युरेनेशन की प्राब्लम है पेश आप कंट्रोल नहीं हो रही है किड्नी में दिक्कत है यहां तक गुठने की प्राब्लम हो फिर आपको किड्नी का ट्रीट्मेंट दीजिए और फियर वालों के लिए दर वालों के लिए वो तो महत्तरपुर्ण है आप किड्नी को आप दबा कर देखिए आपको पानी से डर लगता है तो रहूंचायों लगता है स्टेज प्यार है कैसे भी है तो साथियों आप जरए किड्मेंट सिंपल कुछ नहीं कर सकते तो आप डेली अपने अंगुठे से उप्रेस किजिए मसाज किजिए इन जो चैनल पांच हमारे पाद चार चैनल देखिए यह हमारा ब्रेंड चैनल होता है जो अंगुठा है और यह इंडेक्स फिंगर बीच में ब्रेंड चैनल इस इसके बीच में इसको बोलते हैं आपका ये है किद्नी चैनल यही ही जी हां ये किट्नी संबन्दी मुत्राश अग्र संबन दी कोई धिकत आ रहे है तो आप इस चैनल के अच्छे से मसाज करें Um और यह मिड्ल फिंगर और निंग फिंगर के बीच की गहरा वाला चैने सको बोलते के इस्पाइन चैनल इस्पाइनल कॉड का है यदि कमर में दर्द है या स्पाइन संबंदी के एक सो आई जेट कोई भी प्रॉब्लम आ रहे है तो इस मिडल फिंगर के आप फिंगर को ही मसाच दे दुनों फिंगर को साथ साथ में आप इस दहरा वाला भाग को लेकर कि यहां से यहां तक क्या किजिए डेली मसाच इसके बाद अंतिम आपका यह और इस्मॉल के बीच का जो चैनल हिर्दैका जी हर्दैका जो है अगर हां इमोशनल की सी वैक्टी को प्रॉब्लम है तो आप इन चैनलों को इन दो फिंगर के बीच की चैनल को अच्छी तरह मसाज किजिए इस जोनों बहुत कर मसाज और इस चैनल का मसाज कीजिए देखिए कि इमोशनल इस्टेबिलिटी कैसे आती है आप इंदर में आप इमोशनल रूप से स्ट्रॉंग हो सकते हैं तो मित्रूं यह महत्व पुनिची की सब्दती है इसमें कलर के बारे भी चर्चा करेंगे लेकिन और बहुत सारी एपिसोड आपके पास आने वाले बहुत सारी कड़ी आने वाली है आप प्रतिच्छा कीजिए और जो आप देख रहे हैं यह कड़ी जिसे आपको सीखने को मिला है निस्ट और आप भी चाहते हैं कि अन्य बेक्ति भी जाने सिखें मैं तो चाहता हूं भारत के हर बेक्ति हर नागरिक सिखें इसे ताकि हमारी यह पैथी जनजन की पैथी बने और लोग इसे इतनी सिद्धत से सिखें कि अपने इची किसा खुद ही कर ले डाक्टर की पास जाने के आउशक्ता ना पड़े तभी आउशक्ता पड़े जब कोई एक्सिजेंटल प्रॉब्लम हो जाए यह कोई इ इसको आगे ले जाने कसरे आप हो जाता है इसके बाद इसी कड़ी में हम आगे जो देखते हैं हमने तो बेक साइड में निदेखा अब यूरेथरा कि दर होगा यूरेथ्रा छो हमारा गो यहां पीड़नी दिखा दिया एकीडिनी कि पैक साइड का है यहां से इस आमने फ्रंट फर्रेंट इंशमा को 具 यह पूरा जाता को मैसेज जाता है कि उसी निका लीट कि माध्या screens क्यों योए का ऐसे ट्रोल भाव हो रहा है पेसाब लीख हो रहे हुए बार बार या जलन या हम पे यह ऊस्क्राइब कोई यह दिक्कत होती है तो भी यहां पे आप क्या गर सकते हैं यहां पर बारबार यूरी हो रहा है परेशाब हो रहा है गर्मी लग रही है तो नहीं को बता ही अगर किसी को बेट वेटिंग की प्रॉब्लम है अगर चोटा बच्चा विस्तर के पेशाप करें तो दिक्कत है ना तो ऐसे कंडिशन में क्या करें यहां पर यह वाली एरिया जो देख पा रहा है जो यूरीन का मारगा है यहां पर मिद्व चार आने के बराबर इतना बड़ा एरिया जितना बड़ा मले यूरितरा बनाया है उतने बड़े थोरा से नीचे यहां से इस वाले पार्ट में आप इसमें क्या लगाएगी लोगा लगा दीजिए बोध हैंड में बहुत हैं क्या में पैर में भी लगा दीजिया बला चारों जगा पर आप क्या कर देजिए यह प्रिपीन पावर देता है कंट्रोल करता है और साथ साथ किड़नी पे राजमा लगा दीजिए ताकि किसी प्रकार फियर या भय होता है शपना दिये तो ही बेक्टी को गहा है यूरीन पास हो जाता है दो काम कीजिए देखिएगा बेट पिटिंग से कैसे आपको चुपकारा मिलती है अगर नहीं मिले कापाम से संपर कीजिएगा निश्चित तोर से आपके शिपकारा मिल जाएगी तो यह तो है यूरीन ट्रेक का मित्रों इसके बाद एक और महत्तुन बात है यदि माले और यूटरस की बात करते हैं यह कहां पे होगा हमारे यूरीन ट्रेक चाहे मेल हो या फिमेल हो जिखिए मैने दो हाथ जाए यह यूरीन ट्रेक बात है यह तो यह तो निश्चित साथिव यह हमारा इसी जहां पे हमने यूबी का पाट दिखाया है आपको का पार्ट दिखाया है यहां पे उर्यम प्रेकर भूब्यार बनाने प्रयाज है यहां प्रेस ऊपर यहां प्राइब यहां प्रेसर दीजिया मसाच किजिए डेली सब्सक्राइब ही तो मेल में द 나서BobVI यहां पी दिखायाा गyo इंप यह इस बागल वाले पार्ट में भी यूरीन ट्रे के बाल ओली पार्ट को साल दबाऊ देख सकते हैं 534 मेंगनेट लगा सकते इस पर इसके और उस्तरी जानकारी इसा समंद्री क्यों होता है किस इसलिए होता है इसका हमला से कड़ी में चर्चा करेंगे मुझे उम्मिदे साथियों आपको हमारी बाते अच्छी लगी होगी और यह सीखाने की तरीका और सीखने के तरीका आपको भी अच्छा लगेगा आप सीखेंगे और सीखना तो पड़ेगा ही क्योंकि यह किस्वी सदी की चिकिसा पदती है सभी को सीखना है सभी को सिखाना है जंजन का लाब लेना है क्योंकि आईरवेद जीवें सरदा सतम की बात के ही सहसाध जीने की बात की है स्वश्थ सरीर, शक्षमन और शव्यसमाच इसकी योगों को आप देख रहे हैं मेरे अच्छी लग रही होगी आपको तो आप इसको निश्चित तोर से आगे बढ़ाएं अपने इश्ट मित्रों के साथ इसे सेयर करें और सभी को इच्छल भईश्य की कामना करते हुए हम अपनी बात को यहीं बिरान देते हैं नमस्कार जैह करते हैं